Hello everyone, welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं computer science class 8 का लेसन नंबर 3, जिसका नाम है Introduction to Information Technology. इस chapter में जो टॉपिक हम लोग कवर करने वाले हैं वो है, हम लोग देखेंगे कि Information Technology किसे कहते हैं, वेबसाइट्स के बारे में जानेंगे, Searching क्या होता है, Web Surfing क्या होता है और On-Line Off-Line में क्या अंतर है, डाउनलोडिंग किसे कहते हैं, Net Banking कैसे करते हैं, On-Line On-Line रिजल्ट्स कैसे चेक करते हैं, Mobile Technology के बारे में जानेंगे और लास्ट में हम लोग जो है इस एक्सरसाइज के, इस chapter के जो है एक्सरसाइजेस को सॉल्व करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं इंट्रोडक्शन इस chapter का। इसमें क्या बताया गया है आपको कि आजकल काफी सारी कंपनियां जो है वो Information Technology के बलबूते पर काफी अच्छा पैसा जो है वो अर्न कर रही है, ठीक है, क्योंकि उन्होंने एक अच्छा स्टैंडर्ड जो है वो अपनाया हुआ है और जो है कॉम्पिटिटिव मार्केटिंग पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो है वो काम कर रहे हैं। और ऐसा इस वजह से हो पाया क्योंकि वो इंफॉर्मेशन उसे सही समय पर जो है वो हासिल कर पाए। और ये जो कंपनियां हैं वो इसी इंफॉर्मेशन के बेसिस पे काम करती है और इस वजह से इसे Information Technology का युग माना जाता है। Information Technology जो है वो कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर से रिलेटेड होता है। ये जो टेक्नोलॉजी है वो is use for processing, storing and exchange of information is called information technology. तो इस टेक्नोलॉजी में प्रोसेसिंग भी होता है, स्टोरिंग भी होता है, इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज भी होता है और इस वजह से इसे Information Technology कहा जाता है। Information Technology जो है वो हमारे किसी भी कंट्री के डेवलपमेंट में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है और इस वजह से ये जो है लाइफ, लोगों का लाइफ स्टाइल, उनकी लर्निंग, उनकी जो प्लेइंग है, ठीक है, जो गेम खेलना है, उनके काम करने का तरीका, इन सब में काफी ज्यादा जो है वो बदलाव लेकर आता है। कंप्यूटर Information Technology के डेवलपमेंट की वजह से जो है काफी सारी डिस्कवरीज जो है उनसे हम लोग जो है वो रूबरू हुए हैं। सोशल प्रोग्राम से, बिजनेस जो डिवाइसेस होते हैं, न्यू टूल्स जो होते हैं कम्युनिकेशन के, वो जो है वो हमारे नॉलेज में आता है और उससे जो है वो काफी सारे इंफॉर्मेशन जो है हम गेन करते हैं। अब जान लेते हैं कि Information Technology आखिर कहते किसे है। तो इसके अंदर वो सारे डिवाइसेस जो है, या कह सकते हो कि वो सारी टेक्नोलॉजी जो है वो यूज की जाती है जिसमें कि हम डेटा को स्टोर कर सकते हैं, उसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है, या फिर जो बिजनेस डेटा है उसकी इंफॉर्मेशन को हम लोग यूज कर सके, वॉइसेस को आवाज यानी कि उसको यूज कर सके, डिस्कशन कर सके, फोटोग्राफ्स ले सके, मूवी, मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन जो है वो दे सके। तो जो Information Technology है ये हमारे लिए फायदे का सौदा है और ये जो है इसमें दोनों ही चीजें, टेलीफोन और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी दोनों ही इंक्लूड जो है आजकल किए जाते हैं, मतलब दोनों ही शामिल किए जाते हैं।
अब क्वेश्चन आता है कि Information Technology जो है उसका आखिर जरूरत क्या है। तो हम देखते हैं कि हमें जो है वो रोज के काम करने के लिए, हमें बिल पेमेंट करने के लिए, ठीक है, चाहे फोन का बिल हो चाहे इलेक्ट्रिसिटी बिल हो, तो हमें जो है वो क्या, अगर आप गवर्नमेंट ऑफिसेज में जाओगे तो आपको लाइन में लगना पड़ेगा वहाँ पर। तो इन सब झंझटों से बचने के लिए जो है वो लोग क्या करते हैं, ऑनलाइन चीजों को करना प्रेफर करते हैं और कंप्यूटर की हेल्प से जो है वो इन चीजों को बिल पेमेंट वगैरह जो है वो कर सकते हैं। जो एटीएम फैसिलिटी बैंक हमें प्रोवाइड करता है वो भी हमारे लिए बहुत ज्यादा यूजफुल है, अगर हमें जो है वो कंप्यूटर का प्रॉपर यूज करना जो है सही तरीके से इस्तेमाल करना आता होगा। तो कंप्यूटर टेक्नोलॉजी जो है वो अलग-अलग फील्ड में हमें हेल्प करता है, जैसे कि बिजनेस एंड इंडस्ट्री में किस, किस तरीके से हेल्प कर सकता है, ऑफिस ऑटोमेशन में, ठीक है, यानी कि ये हमें हेल्प करता है कि हम जो है वो ऑफिस रूटीन जो वर्क है, ठीक है, जो ऑफिस के जो डेली के काम होते हैं वो सही तरीके से मैनेज कर सके, जिसकी वजह से हम उसकी प्रोडक्टिविटी, उसकी जो आप कह सकते हो कि उसका जो जितना प्रोड्यूस कर रहा है वो सामान को, उसको बढ़ा सके, ठीक है, और बिजनेस और इंडस्ट्री को जो है वो प्रमोट कर सके। दूसरा जो इसका सबसे बड़ा फायदा होता है वो है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम में, क्योंकि ये वहाँ पर हेल्प करता है मैनेजर को, ताकि क्योंकि मैनेजर के पास सारा डेटा है, है ना, तो वो जो है वो जल्दी से डिसीजन ले सके जो कि उसके इंडस्ट्री के लिए या उसके बिजनेस के लिए फायदे के। अब जैसे कोई न्यू डिवाइस जो है वो लॉन्च हुआ है, ठीक है, अगर मैनेजर को लगता है कि उसकी कंपनी जो है वो इसको यूज करने से जो है वो ग्रो कर सकती है, तो उसको नॉलेज कहाँ से मिली, Information Technology के थ्रू मिली है, है ना, तो उसको जो है वो वो डिसीजन, क्विक डिसीजन लेकर जो है अपने बिजनेस इंडस्ट्री को जो है वो ग्रो कर सकता है। और आज के टाइम में आप लोग देखो कि जितनी भी बिजनेस है वो सब जो है वो ऑनलाइन जा रहे हैं, ठीक है, चाहे आप अमेजन ले लो, फ्लिपकार्ट ले लो, तो इसके लिए हमें जो है वो Information Technology का जो है उसकी, उसके बारे में जानना, उसको इस्तेमाल करना आना जो है वो हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अब क्वेश्चन उठता है कि हम घर पे Information Technology को किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं कम्युनिकेशन करने के लिए, यानी कि बातचीत करने के लिए, ठीक है। तो अब पुराना टाइम तो रहा नहीं जहाँ पर हम लेटर सेंड करें, तो आजकल हम लोग जो है क्या करते हैं, ईमेल करते हैं, चैटिंग करते हैं, ठीक है, व्हाट्सएप करते हैं, तो ये सब कम्युनिकेशन हो गया। और दूसरा एजुकेशन पर्पस से भी जो है हमें Information Technology की जरूरत होती है, ठीक है। जैसे कि जो है बच्चे आजकल इंटरनेट का यूज कर रहे हैं, आजकल स्कूल जो है वो नहीं खुल रहे तो ऑनलाइन क्लासेस होती है, तो वो सब किस वजह से पॉसिबल हो पाया, Information Technology की वजह से जो है आप कह सकते हो पॉसिबल हो पाया, जिसमें कि जो है वो आपको जो है वो कुछ सॉफ्टवेयर के थ्रू जो है वो आप घर बैठे जो है वो पढ़ सकते हो। नेक्स्ट आपको एंटरटेनमेंट हो जाता है इससे, ठीक है, क्योंकि जो है वो पुराने तरीके के जो टेप कैसेट्स वगैरह जो है वो आजकल यूज नहीं होते, आजकल सीडी डीवीडी इन सबको जो है वो यूज किया जाता है, तो आपको एंटरटेनमेंट में भी ये हेल्प करता है।
इसका तीसरा जो फायदा है, ट्रेनिंग पर्पज से इनको यूज किया जाता है, जैसे कि स्कूल में Information Technology को बच्चों को सिखाने के लिए जो है, ठीक है, कि इन सब चीजों को बच्चों को सिखाएंगे, जैसे साइंस का फील्ड हो गया, मेडिसिन का फील्ड हो गया, उन सब जगहों पर इसका इस्तेमाल जो है, यानी कि आप कह सकते हो कंप्यूटर का इस्तेमाल, Information Technology का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन उठता है हमारा कि वेबसाइट जो है वो आखिर कहते किसे हैं, ठीक है, वेबसाइट होती क्या है और उसको कैसे इस्तेमाल किया जाता है, उसके क्या यूआरएल होता है, ठीक है, या होम पेज किसे कहते हैं, वो अब हम देख लेते हैं। तो जो वेबसाइट होता है वो एक या एक से ज्यादा पेज का जो है वो कलेक्शन होता है, ठीक है, जो कि एक ही डोमेन नेम से जो है वो रजिस्टर होता है, ठीक है। मैं दोबारा बताती हूँ, एक जो वेबसाइट होता है वो एक या एक से ज्यादा पेज का जो है वो कलेक्शन होता है, जो कि एक ही डोमेन नेम के अंदर जो है वो रजिस्टर होता है। जो पेज होता है वेबसाइट का, उसको हम इजीली जो है एक्सेस कर सकते हैं, मतलब वहां तक पहुंच सकते हैं अगर हमें उसका यूआरएल जो है वो पता होगा, ठीक है, या इसको हम कह सकते हैं कि अगर उसे हमें उसका हमें अगर वेब एड्रेस पता होगा तो हम वहां पर इजीली पहुंच सकते हैं। अब जितने भी वेबसाइट होते हैं ना, उन सब का एक यूनिक एड्रेस होता है, ठीक है, जिसकी वजह से जो है हम उस इंटरनेट कनेक्शन के थ्रू जो है उस वेबसाइट तक पहुंच सकते हैं। जैसे कि मान के चलते हैं कि अगर मैंने पंजाब बोर्ड का जो है वो साइट खोलना है तो मैंने पंजाब बोर्ड का वेब एड्रेस जो है वो डालना है, ठीक है। तो कोई भी वेबसाइट का जो स्टार्टिंग पेज होता है उसे हम लोग होम पेज कहते हैं, जिस पर आपको काफी सारे हाइपर लिंक्स जो है वो मिल जाता है। हाइपर लिंक क्या होता है, आप लोग जब गूगल करते हो कोई चीज तो आपके सामने ब्लू कलर की लाइंस आती है इसी तरीके से, है ना। तो जब आप उस पर क्लिक करते हो तो आपको जो है वो आप दूसरे पेज पे चले जाते हो या उससे रिलेटेड पेज पे चले जाते हो, ठीक है। तो हम लोग होम पेज के थ्रू जो है वो दूसरे पेजों पर जो है वो विजिट कर सकते हैं, ठीक है। अब मान के चलो जैसे कि आप लोग अमेजन की साइट खोलते हो, तो अमेजन की साइट अगर खोली तो उसमें जो है आपको काफी सारे लिंक मिलेंगे, है ना, कि आपने कौन किस तरीके का सामान लेना है, क्या लेना है, तो वहां पे आपको लिंक्स जो है वो बने हुए आते हैं। तो उसके थ्रू आप उस वेबसाइट मतलब कि उस पेज पे चले जाते हो, वहां पे आप जो है वो चीजों को परचेज कर लेते हो, ठीक है। अब यहाँ पे पंजाब बोर्ड जो है उसकी साइट जो है वो खुली हुई है। अब जैसे यहाँ पे ये होम पेज है, जब इस पे क्लिक करोगे तो उससे रिलेटेड पेज पे चले जाओगे। इसी तरीके से यहाँ अबाउट अस है, तो पंजाब बोर्ड के जो नॉलेजेबल जो भी चीजें होंगी, ठीक है, जो वो अपने बारे में बताना चाहते हैं, अगर आप इस पे क्लिक करोगे तो उस पे चले जाओगे। नेक्स्ट है आपका Searching. Searching क्या होता है, देखो इंग्लिश में जो सर्च वर्ड का मतलब होता है कोई चीज जो है वो फाइंड आउट करना, ठीक है, कि कोई चीज जो है वो ढूंढने की कोशिश करना। तो जो वेब सर्च होता है वो भी इसी तरीके से वेब पेजेस को सर्च करता है।
तो वेब सर्च इंजन जो है वो क्या होता है? ये वो सर्च इंजन है जहाँ पर जो है वो सिस्टम कह सकते हो आप लोग होता है जहाँ पर काफी सारे पेज, वेब पेजेस का कलेक्शन होता है, जो भी इंफॉर्मेशन हमें चाहिए उससे रिलेटेड एक ही जगह पर। जैसे कि आप लोग गूगल करते हो, ठीक है, या बिंग जो है उससे करते हो, तो ये सब जो है वो सर्च इंजन है, ठीक है। याहू जो है वो यूज करते हो। तो यहाँ पर जो है जब आप गूगल पे कोई चीज, कोई टॉपिक सर्च करते हो तो आपके सामने काफी सारे हाइपर लिंक्स जो है वो खुल जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका Web Surfing. का मतलब होता है एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पे जो है वो जाना, ठीक है। जो भी हमारा इंटरेस्ट का टॉपिक होता है उसको पढ़ते हुए हम एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पे चले जाते हैं। या आप कह सकते हो इस टर्म का यह भी मतलब होता है कि इंटरनेट पे अपना टाइम जो है वो स्पेंड करना, ठीक है। तो Web Surfing जो है वो सबसे फेवरेट पास टाइम होता है बहुत सारे इंटरनेट यूजर का, जो कि इंटरनेट को यूज करते हैं उनका फेवरेट पास टाइम होता है। जैसे कि टीवी चैनल को सर्फिंग करते हैं, ठीक है, जब वो एक क्लिक करते हैं तो वहां पे जो है काफी सारे हाइपरलिंक्स खुल जाते हैं जिसपे वो एक पे क्लिक करेंगे फिर वो वहां पर पहुंच जाते हैं, फिर उसमें काफी हाइपरलिंक्स मिल जाते हैं और इस तरीके से वो जो है वो कह सकते हो इंटरनेट पे अपना टाइम जो है वो स्पेंड करते हैं। अब आपको नेक्स्ट टॉपिक है कि ऑनलाइन और ऑफलाइन के बीच में क्या डिफरेंस है। तो ऑनलाइन सिंपल मतलब होता है कि स्टेट ऑफ कनेक्टिविटी, मतलब जुड़े रहना, ठीक है, जबकि ऑफलाइन का मतलब होता है डिस्कनेक्टेड स्टेट, यानी कि जुड़े ना रहना। तो जब हम लोग कहते हैं कि हम ऑनलाइन वर्क कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि हमने कोई फाइल या कोई प्रोग्राम जो है वो ओपन किया हुआ है एक्सटर्नल सोर्स के थ्रू, ठीक है, जैसे कि कोई सर्वर हो सकता है, कोई वेबसाइट हो सकती है जिसके थ्रू हमने अपनी फाइल या प्रोग्राम ओपन किया हुआ है। जबकि जब हम कहते हैं कि हम ऑफलाइन वर्क कर रहे हैं, इसका मतलब है हम कुछ काम कर रहे हैं अपने कंप्यूटर पर, ठीक है। नेक्स्ट है Downloading। Downloading आप लोगों ने बहुत डाउनलोड चीजें की होंगी, ठीक है, कोई मूवी हो सकता है, कोई सॉन्ग हो सकता है। तो Downloading का आखिर मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है डेटा को रिसीव करना, ठीक है, इंटरनेट के थ्रू। तो जब भी हम इंटरनेट का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, हम डेटा जो है वो डाउनलोड कर रहे होते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर आपने कोई वेब पेज जो है वो ओपन किया, ठीक है, तो उसका लैंग्वेज क्या एच टी एम एल है, सी एस एस है, तो उसमें कोड्स वगैरह जो भी हो गए वो सबसे पहले आपका कंप्यूटर जो है वो डाउनलोड करेगा, उसे लैंग्वेज में चेंज करेगा, तब आपके सामने जो है वो स्पेसिफिक रिजल्ट जो है आपको दिखाएगा। Whenever we click on download, जब हम डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करते हैं जो कि उसके फाइल के फाइल से रिलेटेड होता है या लिंक्ड होता है, तो आपको जो है वो डाउनलोड होकर एक स्पेसिफिक फाइल जो है वो मिल जाती है। नेक्स्ट है आपका Net Banking। तो ये एक तरीका है बैंकिंग करने का, ठीक है, जिसमें कि एक कस्टमर जो होता है या कह सकते हो एक ग्राहक होता है वो अपना अकाउंट देख सकता है, यानी कि उसके डिटेल को चेक कर सकता है, बिल पे कर सकता है, मनी ट्रांसफर कर सकता है या दूसरे जो उससे रिलेटेड काम होते हैं वो कर सकता है, ठीक है। जो इंटरनेट बैंकिंग होता है इसे ऑनलाइन बैंकिंग भी बोला जाता है, और क्योंकि ये इंटरनेट का इस्तेमाल करके किया जाता है, ठीक है। जैसे कि जब आप फंड ट्रांसफर करते हो या एक दूसरे को बिल पे करते हो, ठीक है, तो इसका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है।
जैसे कि यहाँ पर एसबीआई जो है उसकी साइट जो है वो ओपन है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका On-Line Shopping. On-Line Shopping जो है वो क्या होता है कि ये इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स है, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी से चल रहा है कंप्यूटर आपका, ठीक है, और कॉमर्स यानी कि बिजनेस है, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स है जो कि कंज्यूमर को अलाउ करता है कि वो कोई भी सामान जो है वो डायरेक्टली, जो कोई चाहे कह सकते हो कोई सामान हो या सर्विस हो, वो डायरेक्टली सेलर से जो है वो खरीद सकता है, ठीक है, वेब ब्राउजर के थ्रू। तो इसका फायदा क्या होता है, उसे कहीं जाना नहीं पड़ता, उसका टाइम सेव होता है। हम लोग सामान जो है वो कहीं से भी खरीद सकते हैं, ठीक है। अगर हमें अमेरिका को कोई सम, अमेरिका को कोई जो है चीजें वो पसंद आ रही है तो वो भी हम जो है वो यहाँ पर ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं, ठीक है। हम बिल जो है वो क्रेडिट या डेबिट कार्ड से जो है वो पे कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है सबसे अच्छी चीज क्या होती है कि परचेजिंग जो है वो काफी ज्यादा आसान हो गई है और हम घर बैठे बैठे ही सामान जो है वो ऑर्डर कर सकते हैं और वो हमें सामान जो है वो घर पे ही डिलीवर हो जाता है, और इसी वजह से इसे टाइम सेविंग एक्टिविटी भी कहा जा सकता है। नेक्स्ट है कि हम किस तरीके से ऑनलाइन जो है वो अपना रिजल्ट चेकआउट कर सकते हैं। तो Information Technology ने इस प्रोसेस को काफी ज्यादा आसान बना दिया है। अब पहले की तरह नहीं होता कि लोगों को जो है वो मैनुअल डॉक्यूमेंट यानी कि जो फाइल वगैरह बनी हुई आती थी उसका वेट करना होता था कि वो कब आएगी तो और वहां पे जो है हम लोग अपने रिजल्ट को चेक करेंगे, ठीक है। अब जो है वो आप इंटरनेट एक्सप्लोरर का इस्तेमाल कर सकते, मोजिला फायरफॉक्स या आप गूगल वगैरह कोई भी जो है वो याहू में सर्च कर सकते हो। वहां पर आपने जो आपका एड्रेस बार में वहां पर आपने ये जो है वो वेबसाइट डालनी है, जिसका भी चेक करो। अगर सीबीएसई का चेक करो तो W W dot C B S E करके आप जो है वेबसाइट डाल सकते हो। पंजाब बोर्ड का डाल रहे हो तो PSEB करके डालोगे और वहां पर आपको रिजल्ट का जो है वो लिंक मिल जाएगा, ठीक है, जिससे कि आप जो है वो रिजल्ट जो है वो आपका कुछ इस तरीके से लिंक जो है वो खुल जाएगा, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर जो है वो शो करे नाउ अवेलेबल रिजल्ट, तो जब आप इस पे क्लिक करोगे तो आप जो है वो उससे रिलेटेड जो पेज है उस पे आ जाओगे, जहां पर जो है वो आपने अपना रोल नंबर जो है वो एंटर करना होता है, या फिर आप अपना नाम एंटर करोगे और फाइंड रिजल्ट पे क्लिक कर दोगे तो आपका रिजल्ट जो है वो आपके सामने होगा। नेक्स्ट टेक्नोलॉजी है हमारी Mobile Technology. Mobile Technology जो होता है उसका मतलब जो है वो साफ है, ठीक है, पोर्टेबल। पोर्टेबल मतलब जिसको आप एक जगह से दूसरी जगह जो है वो इजीली लेके जा सको। तो Mobile Technology ने कम्युनिकेशन में काफी ज्यादा जो है वो बदलाव ला दिया है। इवन जो रिमोट एरियाज थे, ठीक है, जहां पर लोग जो है वो इजीली जो है वो जाते नहीं थे, नहीं पहुंच सकते थे, वहां तक भी जो है वो Mobile Technology जो है वो यूज की जाने लगी है और वर्ल्ड जो है वो कनेक्टेड हो गया है।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है या हमारी वीडियो जो है आपके लिए किसी भी प्रकार से जो है वो हेल्पफुल है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। तो आइए चैप्टर जो है वो कंटिन्यू करते हैं।
तो आज के टाइम में सेवन बिलियन पीपल में से लगभग सिक्स बिलियन पीपल जो है वो सेलफोन यूजर्स हैं, ठीक है। तो इसी वजह से जो गवर्नमेंट होते हैं या एनजीओज हैं, कंपनीज वगैरह जो हैं, वो ये समझते हैं कि लोग जो है वो इसको ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, इसके पोटेंशियल को भी समझते हैं। इसलिए जब ज़्यादा लोगों से जो है वो बातचीत करनी होती है तो आप लोग देखो इलेक्शन के टाइम में भी जो है वो एडवर्टीजमेंट जो है वो इसके थ्रू करवाते हैं, ठीक है। कंपनीज जो है वो आप कह सकते हो Mobile Technology, मोबाइल के थ्रू जो है वो आप लोगों को जितने भी उनकी डिटेल्स वगैरह होती है वो सारी चीज़ें जो है वो सेंड करते हैं। तो कुछ Mobile Technology के जो और यूजेस हैं वो है एजुकेशन में आप इसको यूज कर सकते हो, ठीक है, सर्वेज किए जा सकते हैं, पोलिंग की जा सकती है, बैंकिंग हो सकता है और डेटा एनालिसिस हो सकता है। तो आइए अब इस chapter के जो है एक्सरसाइजेस को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले हमारा fill in the blanks. Downloading means our computer is receiving data from the internet. तो Downloading का मतलब होता है कि हमारा जो कंप्यूटर है वो इंटरनेट से डेटा जो है वो रिसीव कर रहा है, प्राप्त कर रहा है। The first opening page of a website is usually called home page. तो जो सबसे पहला वेबसाइट का जो पेज होता है उसको हम लोग होम पेज बोलते हैं। Online indicates a state of connectivity. Online का मतलब होता है कि स्टेट ऑफ कनेक्टिविटी शो कर रहा है, मतलब जुड़े हुए हैं, ठीक है। वो किसके साथ जुड़ा हुआ है, वो जो आ, कह सकते हो कि जो आउटर सोर्स है उसके साथ कनेक्टेड है। Web surfing means to move from place to place, one website to another website on the internet to search for the topics of interest. तो Web Surfing का मतलब होता है एक वेबसाइट से दूसरे वेबसाइट में मूव करना, ठीक है, उन चीजों को सर्च करते हुए जिसमें हमारा इंटरेस्ट है। Online shopping is a form of electronic commerce. तो On-Line Shopping जो है वो एक तरीके का आप कह सकते हो बिजनेस है जो कि इलेक्ट्रॉनिकल है, which allows consumer to directly buy goods और services from a seller over the internet using a web browser, जो कि अपने ग्राहक को जो है वो सेवाएं देता है कि वो जो है वो वस्तुओं को खरीद सके, सेवाओं को खरीद सके डायरेक्टली इंटरनेट को यूज करते हुए। अब आपने जो है इसमें ट्रू और फॉल्स बताना है। The result of any board और university can be seen online. Result जो है वो किसी भी यूनिवर्सिटी का हो सकता है, किसी भी बोर्ड एग्जाम का हो सकता है, आप उसको जो है वो ऑनलाइन चेक कर सकते हो, तो ये ट्रू है। Offline means we are connected with the internet. Offline का मतलब है कि हम लोग इंटरनेट से कनेक्टेड हैं, ये गलत है। A website has only a single web page. एक वेबसाइट होता है उसमें सिर्फ एक ही वेब पेज होता है, ये भी गलत है। Web search is the act of looking for web pages. Web search का मतलब होता है कि वेब पेजेस को सर्च करना, ठीक है, तो ये ठीक है। Each website has its own unique website address. जितने भी वेबसाइट होते हैं उन सबका एक यूनिक वेब एड्रेस होता है, वेबसाइट एड्रेस होता है, तो ये करेक्ट है। Short answer type questions. What is information technology? Information technology किसे कहते हैं? Information technology is related to computer hardware and software. तो Information Technology जो है वो कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर से रिलेटेड है, ठीक है, उनसे संबंधित है। The technology which is used for processing, storing and exchange of information is called information technology.
तो ऐसी कोई भी टेक्नोलॉजी जो कि प्रोसेस कर रही है, चीजों को स्टोर कर रही है किसी इंफॉर्मेशन को या एक्सचेंज कर रही है, उसे Information Technology का पार्ट माना जाता है। What is website? Website क्या है? A collection of one or more web pages grouped under the same domain name is called website. तो वेबसाइट जो है वो एक या एक से ज्यादा वेब पेजेस हैं जो कि एक ही डोमेन नेम से जो है वो ग्रुप होंगे, उसका कलेक्शन होगा कह सकते हो, तो उसको हम लोग वेबसाइट कहते हैं। What is searching? Searching क्या है? इंग्लिश वर्ड में सर्च का जो है मतलब होता है किसी चीज को ढूंढना। तो वेब सर्च जो है वो है कि हम वेब पेजेस को सर्च करें, ठीक है, या उसको ढूंढें। What do you mean by online and offline? Online और ऑफलाइन से आप क्या समझते हो? ऑनलाइन का सिंपल मतलब होता है कि हम लोग जो है वो इंटरनेट से कनेक्टेड है, state of connectivity with internet, जबकि ऑफलाइन का मतलब है कि हम डिस्कनेक्टेड हैं इंटरनेट से, ठीक है, हम उससे जुड़े हुए नहीं हैं। Long answer type questions, explain the need of information technology. Information technology का क्या यूज, मतलब कि क्या जरूरत है? तो बिजनेस और इंडस्ट्री में इसकी जरूरत है, ठीक है, ऑफिस ऑटोमेशन के लिए, यानी कि जो अपने जो डेली वर्क है ऑफिस के रूटीन वर्क को करने के लिए, ताकि उससे प्रोडक्टिविटी जो है वो बढ़ाई जा सके, ठीक है, और बिजनेस और इंडस्ट्री जो है वो अच्छे तरीके से वर्क कर सके। दूसरा है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, ठीक है, कि मैनेजर जो है वो जल्दी से जो है वो डिसीजन ले सकता है क्योंकि उनको चीजों के बारे में जो है वो नॉलेज हो गई है Information Technology के थ्रू, तो वो क्विक डिसीजन जो है वो ले सकता है। घर पर किस तरीके से Information Technology का इस्तेमाल किया जाता है? कम्युनिकेशन करने के लिए, बातचीत करने के लिए, जैसे आप ईमेल और चैटिंग के थ्रू कर सकते हो। नेक्स्ट है एजुकेशन, पढ़ने के लिए, जैसे आप ऑनलाइन क्लासेस लेते हो, ठीक है, तो बहुत सारे एजुकेशन सॉफ्टवेयर आते हैं जिसके थ्रू आप उनसे जो है वो कनेक्टेड हो सकते हो। इसके अलावा आप एंटरटेनमेंट पर्पज से भी जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि आप ट्रेडिशनल टेप्स वगैरह जो है जैसे कैसेट वगैरह जो यूज किए जाते थे पुराने टाइम में, उनको तो इस्तेमाल करोगे नहीं, तो अब सीडी या डीवीडी का इस्तेमाल जो है वो किया जा सकता है। इसके अलावा जो है वो है ट्रेनिंग पर्पज से, तो आप चाहे मेडिकल फील्ड में हो, चाहे आप स्कूल कॉलेज में हो, कंप्यूटर सीख रहे हो, तो वहां पर जो है वो आपको इस जो ट्रेनिंग है वो कंप्यूटर या Information Technology के थ्रू जो है वो दी जाती है। नेक्स्ट है आपका write the steps to view online result. Steps बताने हैं कि आप ऑनलाइन रिजल्ट जो है वो किस तरीके से चेक करोगे। तो किसी भी वेब ब्राउजर को पे जाओगे, वेब ब्राउजर यानी कि आप गूगल पे जा सकते हो, ठीक है, या फिर आप जो है फायरफॉक्स पे जा सकते हो। वहां पर आप इंटरनेट एक्सप्लोरर, जैसे कि उन्होंने जो है वो Internet Explorer, Mozilla Firefox example दिया है, उसी उसमें जो है वो आपने एड्रेस बार में जो है एड्रेस जो है उस बोर्ड का लिखना है। उसके बाद जो है वो आप रिजल्ट के लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है वो काफी सारे रिजल्ट्स जो है वो उसके लिंक शो होंगे। तो जिसका भी आपने रिजल्ट देखना है आप उस पर क्लिक करोगे, एग्जाम की डिटेल्स भरोगे, जैसे कि रोल नंबर क्या है, नाम क्या है, उसके बाद फाइंड रिजल्ट्स पे क्लिक कर दोगे तो जो रिजल्ट है वो आपके स्क्रीन पर आ जाएगा और आप इसका प्रिंट आउट भी ले सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Mobile Technology पर एक नोट लिखिए। टेक्नोलॉजी एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि पोर्टेबल है, यानी आप उसको एक जगह से दूसरी जगह जो है वो इजीली ले जा सकते हैं। Mobile technology is rapidly changing the face of communication in the most remote areas of the world. तो ये Mobile Technology जो है वो रिमोट एरियाज तक पहुंच गए हैं, ठीक है, जहां तक अभी तक पहुंचना पॉसिबल नहीं था वहां तक भी पहुंच गए हैं, जिससे कि कम्युनिकेशन जो है यानी कि जो संचार है उसमें काफी बदलाव आ रहा है। आज के टाइम में वर्ल्ड के सेवन बिलियन पीपल में से लगभग सिक्स बिलियन पीपल जो है वो सेलफोन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो इसी वजह से जो है वो कंपनी, गवर्नमेंट ये सब रियलाइज करते हैं कि जो Mobile Technology है उसमें काफी ज्यादा पोटेंशियल है, काफी ज्यादा क्षमता है, ठीक है। और इस वजह से जो है वो यहाँ पर ज्यादा लोगों को जो है वो आप कह सकते हो एड्रेस किया जा सकता है या संबोधन इसके थ्रू किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि On-Line Shopping के बारे में आप लोग बताएं। तो On-Line Shopping जो होती है उसका मतलब होता है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, यानी कि इलेक्ट्रॉनिकली जो है आप बिजनेस कर रहे हो, ठीक है, जिसमें कि एक कंज्यूमर जो होता है यानी जो ग्राहक होता है वो डायरेक्टली किसी भी सेवा या वस्तु को जो है वो डायरेक्टली जो है सेलर से खरीद सकता है इंटरनेट के माध्यम से, ठीक है। और ये जो उसका प्रोडक्ट होता है ये वो कहीं पे भी मंगवा सकता है और उसको जो है ये इंटरनेट के थ्रू कहीं पे भी ऑर्डर कर सकता है। बिल जो है वो इसका ये क्रेडिट या डेबिट कार्ड के थ्रू पे कर सकता है या Net Banking के थ्रू कर सकता है, ठीक है। और जो the good thing is that purchasing things online is very easy. और सबसे अच्छी बात यह है कि On-Line Shopping करना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है और इसका फ़ायदा ये है कि हमें घर बैठे-बैठे हम लोग सामान खरीद सकते हैं और घर पे ही हमें सामान जो है वो डिलीवर हो जाता है, यानी कि प्राप्त हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Net Banking क्या है, आप उसको एक्सप्लेन करें। तो Net Banking एक ऐसा माध्यम है, आप कह सकते हो ऐसा सिस्टम है जिसमें कि एक कस्टमर जो होता है वो अपने बैंक डिटेल को चेक कर सकता है, अपने अकाउंट डिटेल चेक कर सकता है, बिल पे कर सकता है, मनी ट्रांसफर कर सकता है और बहुत सारे जो है वो चीजें कर सकता है इंटरनेट के माध्यम से, और इसको जो है हम Net Banking बोलते हैं। दूसरे लैंग्वेज में इंटरनेट बैंकिंग को On-Line बैंकिंग भी बोला जा सकता है। इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से काफी सारे काम किए जा सकते हैं, जैसे कि बिल पे करना, फंड को ट्रांसफर करना, अकाउंट वगैरह के डिटेल चेक करना, ठीक है। और इसी जो बैंक Net Banking की फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं उनको वर्चुअल बैंक, साइबर बैंक या फिर वेब बैंक्स के नाम से भी जाना जाता है। अब हम देख लेते हैं लैब एक्टिविटी। इस एक्टिविटी में आपको जो है वो बताना है कि कौन से काम जो है वो ऑनलाइन होंगे और कौन से काम जो है वो ऑफलाइन होंगे। आप एक प्रेजेंटेशन तैयार कर रहे हैं तो ये आप ऑफलाइन भी काम कर सकते हैं। शॉपिंग जो है वो ऑनलाइन करना पड़ेगा आपको। अगर कोई डॉक्यूमेंट क्रिएट कर रहे हैं तो वो आपका काम ऑफलाइन हो सकता है। बिल पे कर रहे हो उसके लिए आपको ऑनलाइन होना जरूरी है। कोई बैलेंस शीट बना रहे हो ये आप ऑफलाइन भी कर सकते हो, ठीक है। वीडियो डाउनलोड करना है तो उसके लिए आपको ऑनलाइन होना जरूरी है। एग्जाम के रिजल्ट्स को चेक करना है या देखना है तो उसके लिए भी आपको ऑनलाइन होना जरूरी है। यहाँ पर ये chapter हो जाता है आपका कंप्लीट। इन केस कोई भी डाउट आपको रह गया है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। Thank you very much.